Welcome friends to my YouTube channel PO Guide Tips and Tricks. मैं संजय विश्वास आप सभी का स्वागत करता हूँ इस चैनल पे। आज हम इस वीडियो में देखेंगे Aadhaar Updation या Enrollment के बाद जब हम रिसिप्ट प्रिंट करते हैं तो वहाँ पे Print Receipt Option पे हम क्लिक करते हैं, लेकिन प्रिंटिंग का जो ऑप्शन है वो नहीं आता है या फिर रिस्पॉन्स नहीं होता है। तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करें, तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो चलिए हम देखते हैं कैसे इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए Print Receipt पे हम क्लिक कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे प्रिंट नहीं हो रहा है। तो चलिए हम हमारा कंप्यूटर का सी ड्राइव में आ जाएंगे, जहाँ पे Aadhaar का जो सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल्ड है। तो UIDAI का जो फोल्डर यहाँ पे अवेलेबल है, यहाँ पे हम जाएंगे। फिर यहाँ पे देखिए Aadhaar Enrollment क्लाइंट एक फोल्डर आपको मिलेंगे, इसके इसमें हम जाएंगे। फिर यहाँ पे डेटा एक फोल्डर आपको मिलेंगे, डेटा फोल्डर। इस डेटा फोल्डर को हम यहाँ पे ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ओपन करने के बाद यहाँ पे पैकेट्स ऑटो एक फोल्डर आपको मिलेंगे। इस पैकेट ऑटो जो फोल्डर है, इस फोल्डर को हम रीनेम करेंगे एंड फिर से एक नया पैकेट्स ऑटो फोल्डर यहाँ पे क्रिएट करेंगे। एंड इस ये जो प्रोसेस है इसको करने के पहले आपको कंफर्म होना चाहिए जो पैकेट्स आपने ऑलरेडी क्रिएट किए हो, जो Enrollment हुआ है, जो अपडेशन हुआ है, उसका जो पैकेट्स है वो ऑलरेडी अपलोड हो गया है। अगर अपलोडेड नहीं है तो आप ये प्रोसेस को नहीं करना चाहिए। उस पैकेट्स को अपलोड करने के बाद इस प्रोसेस को आपको फॉलो करना है। तो जो पैकेट्स ऑटो फोल्डर है उसको हम पैकेट्स ऑटो वन इसका नेम कर देंगे, रीनेम करके। एंड फिर यहाँ पे और एक फोल्डर हम क्रिएट करेंगे, उसके नाम ये नेम यहाँ पे हम टाइप करेंगे पैकेट्स डैश ऑटो। तो ये जो हमारा प्रिंट नहीं हो रहा था वो यहाँ पे पैकेट्स ऑटो इस फोल्डर के रीज़न से होता है। तो यहाँ पे हम फ्रेश करके और एक पैकेट्स ऑटो फोल्डर यहाँ पे क्रिएट करेंगे। फिर यहाँ पे हम फिर से एनरोल करके या अपडेशन करके हम देखते हैं इसको प्रिंट होता है या नहीं। पहले हम इसको क्लोज़ कर लेते हैं, फिर हम फिर से Aadhaar क्लाइंट को ओपन करेंगे। ओपन करके हम देखते हैं जो Print Receipt पे जो ऑप्शन पे जो रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा था वो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो इसको हम टास्क मैनेजर से क्लोज़ कर लेते हैं, फिर हम देखते हैं। तो ये क्लोज़ हो गया। फिर चलिए हम Aadhaar क्लाइंट को ओपन करके फिर से अपडेशन या एनरोल करके देखते हैं या अब प्रिंट होता है या नहीं।
तो हम इसे लॉगिन करके हम एनरोल कर लेंगे। फिर यहाँ पे देखिए Print Receipt Option पे हम क्लिक करके देखते हैं जो प्रॉब्लम हम फेस कर रहे थे। तो देखिए जो प्रॉब्लम हम फेस कर रहे थे उसको हम ओवरकम कर लिया एंड यहाँ पे Print Receipt Option अब रिस्पॉन्ड कर रहा है हम एंड हम इसको प्रिंट भी कर सकते हैं। तो ऐसे करके अगर आप इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं तो ईजिली इसको सॉल्व कर सकते हैं। Thank you friends for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली कोई वीडियो।